Hello dear students, you are warmly welcome to the Sun Academy. आज की इस वीडियो में हम स्टार्ट कर रहे हैं फ़र्स्ट ईयर बायोलॉजी को, और फ़र्स्ट ईयर बायोलॉजी के अंदर हमारा फर्स्ट चैप्टर हम डिस्कस कर रहे हैं sindh board की New Book से। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट चैप्टर हमारा है Biological Molecules। अब ये Biological Molecules क्या हैं और इसके अंदर हम एक ब्रांच को भी स्टडी करेंगे जो है बायोकेमिस्ट्री। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे कि बायोकेमिस्ट्री क्या है। ये बायोलॉजी की वो ब्रांच, ब्रांच है जिसके अंदर हम लाइफ के बेसिक यूनिट्स की डिस्कस करते हैं कि लाइफ के बेसिक यूनिट्स क्या हैं। जैसे कि हमारी मैटर का जो बेसिक यूनिट है वो है एटम, जबकि लाइफ का जो बेसिक यूनिट है वो ये सेल। और सेल किन केमिकल्स का मिला हुआ है, बायोकेमिकल बेसिस लाइफ के क्या हैं, इसको हम डिस्कस करते हैं बायोकेमिस्ट्री में। तो इसकी डेफिनेशन ये है, the branch of biology which explains the biochemical basis of life is called biochemistry. तो बायोकेमिस्ट्री बायोलॉजी की वो ब्रांच है जिसके अंदर हम बायोकेमिकल बेसिस को डिस्कस करते हैं, हमारी ज़िंदगी के बायोकेमिकल बेसिस को डिस्कस करते हैं। बायोकेमिकल बेसिस का मतलब ये है कि ज़िंदगी जो हमारा सेल है वो किन केमिकल्स का बना हुआ है। ये सारे केमिकल्स जैसे कि एटम है मिलके मॉलिक्यूल्स बनाते हैं। हमारे सेल के अंदर भी जो लिविंग मैटर है जिसे प्रोटोप्लाज्म कहा जाता है, उस प्रोटोप्लाज्म के अंदर भी बहुत सी केमिकल चीज़ें हैं और वो प्रोटोप्लाज्म की कंपोजिशन भी डिफरेंट है। उसको हम केमिस्ट्री के लिहाज से स्टडी करते हैं बायोकेमिस्ट्री में। अब इस बायोकेमिस्ट्री को स्टडी करने की इम्पोर्टेंस क्या है, हम बायोकेमिस्ट्री को क्यों जो है स्टडी करें, इसका क्या फ़ायदा है, वो हम यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं। Uh, it provide information about all the living processes metabolism. तो इंसान के अंदर, इंसान के सेल के अंदर या फिर इंसान की बॉडी के अंदर जो भी लिविंग मेटाबॉलिज्म हो रहे हैं, जो भी केमिकल रिएक्शंस हो रहे हैं, उन सारे के-, केमिकल रिएक्शंस की स्टडी हम बायोकेमिस्ट्री में करते हैं। और अगर हमें इनकी इंफॉर्मेशन मिल जाती है तो हम लाइफ के बहुत सारे प्रोसेसेस को समझ सकते हैं और उसके बाद, अ, उन, उन्हें सही से काम करने के लिए हेल्प कर सकते हैं ताकि हमें कोई बीमारी वगैरह ना हो और हम प्रोटेक्टेड रहें, इंसान को इससे फ़ायदा हो। तो इसीलिए हम बायोकेमिस्ट्री की स्टडी करते हैं। दूसरा पॉइंट है, it provide knowledge about the abnormal mechanism to prevent from disease and provide medicine. तो ये बायोकेमिस्ट्री की वजह से हमें लाइफ के अंदर, हमें जो बॉडी के अंदर एबनॉर्मल मैकेनिज्म हो जाते हैं, मतलब जो रिएक्शंस हो रहे हैं, जो फंक्शंस हो रहे हैं, वो सही से फंक्शन ना हो रहे हों, हमारे ऑर्ग-, हमारे जो ऑर्गन्स हैं वो ऑर्गन्स अगर सही से फंक्शन ना करें तो हमारी बॉडी के अंदर बीमारियां पैदा होती हैं और उन बीमारियों से बचने के लिए भी हमें बायोकेमिस्ट्री हेल्प करती है, क्योंकि अगर हम उन मैकेनिज़म्स को समझ सकते हैं, समझ जाते हैं कि कौन-कौन सी चीज़ें हमारी बॉडी के अंदर कैसे हो रही हैं, तो हम उसका इलाज भी कर सकते हैं और इस तरह से बायोकेमिस्ट्री की हेल्प से हमारे पास मेडिसन्स भी बनती हैं। तो ये मेडिसन की सारी फील्ड ये बायोकेमिस्ट्री की हेल्प से ही हमारे पास पॉसिबल हो पाई है। थर्ड पॉइंट है, it help us to solve many biological problems and answer many biological questions. तो ये हमारे पास बहुत सारे बायोलॉजिकल क्वेश्चंस को आंसर करती है और साथ में हमारे पास जो भी बायोलॉजी के अंदर प्रॉब्लम्स आती हैं उनसे डील करने के लिए हमें बायोकेमिस्ट्री बहुत हेल्प करती है। तो इसीलिए हमें बायोकेमिस्ट्री को पढ़ना इम्पॉर्टेंट हो जाता है। अब हम आते हैं बायो biomolecules पर या फिर Biological Molecules पर। ये क्या है, हमारे चैप्टर का नाम भी यही है Biological Molecules. तो चलिए इनको देखते हैं ये क्या है। यहाँ पर हमारे पास सबसे पहले हम पढ़ते हैं एटम के बारे में कि मैटर का सबसे पहला पार्ट जो है, सबसे छोटा पार्ट वो एटम होता है। उसके बाद हम एलिमेंट्स के बारे में पढ़ते हैं कि हमारे यहाँ पर दुनिया में जितने भी मिलने वाले जो एलिमेंट्स हैं वो तकरीबन 118 हैं और उनको जो है वो वो सारे मैटर को कंस्टिट्यूट करते हैं, सारे मैटर को बनाते हैं। उन एलिमेंट्स में कुछ ऐसे एलिमेंट्स हैं जो ज़िंदगी को बनाते हैं, लाइफ को बनाते हैं, उन्हें हम कहते हैं बायो एलिमेंट्स। वो तकरीबन हमारे पास 16 एलिमेंट्स जो है वो बायो एलिमेंट्स हैं। 16 एलिमेंट्स हमारे पास बायो एलिमेंट्स हैं। उसके बाद इन 16 एलिमेंट्स में हमारे सेल के अंदर जो पाए जाते हैं वो टोटल 6 एलिमेंट्स हैं। उसके बाद अब हम आते हैं जब एलिमेंट्स आपस में केमिकली कंबाइन करते हैं या एलिमेंट्स के जो एटम्स हैं वो आपस में केमिकली मिक्स होते हैं, आपस में जुड़ जाते हैं, तब हमारे पास मॉलिक्यूल्स बनते हैं। जब बायो एलिमेंट्स में कोई भी जैसे कि कार्बन, हाइड्रोजन, ये बायो एलिमेंट्स हैं, जब ये आपस में मिलते हैं तो हमारे पास बनते हैं biomolecules. अब इनकी डेफिनेशन देखते हैं। Molecules which makes up the cell and ultimately all the living organisms. Biomolecules वो मॉलिक्यूल्स होते हैं जो सेल को बनाते हैं, और अगर सेल को बनाते हैं तो इसका मतलब ये है कि सारे लिविंग ऑर्गेनिजम्स को यही मॉलिक्यूल्स बनाते हैं, क्योंकि सेल जो है वो बेसिक यूनिट होता है लाइफ का, लिविंग ऑर्गेनिजम्स का बेसिक यूनिट होता है सेल। तो वो मॉलिक्यूल्स जो सेल्स को बनाते हैं उन्हें हम biomolecules कहते हैं। मतलब सेल के अंदर ये सारे biomolecules प्रेजेंट होते हैं।
ये biomolecules बड़े मॉलिक्यूल्स होते हैं और इन्हें मैक्रो मॉलिक्यूल्स भी कहा जाता है। तो यहाँ पर लिखते हैं मैक्रो मॉलिक्यूल्स, तो इन्हें मैक्रो मॉलिक्यूल्स भी कहा जाता है। उसके बाद ये biomolecules जिन एलिमेंट्स से मिलकर बने हैं उन्हें हम बायो एलिमेंट्स कहते हैं। तो हमारे पास सिक्स बायो एलिमेंट्स हैं यहाँ पर।
एक है carbon, hydrogen, oxygen, nitrogen, phosphorus और सल्फ़र। ये छः बायो एलिमेंट्स हैं जिनसे मिलकर हमारे सारे biomolecules बने हुए हैं। तो एक्चुअली यहाँ पर हम पांच biomolecules को डिस्कस करेंगे क्योंकि ये सेल के अंदर ये पांच biomolecules प्रेजेंट होते हैं। तो अब इनको डिस्कस करेंगे। सबसे पहले ये जो भी मॉलिक्यूल्स हैं ये इन सभी की स्पेसिफिक साइज़ होती है, स्ट्रक्चर होता है और फंक्शन होता है। सभी का फंक्शन, साइज़ और स्ट्रक्चर डिफरेंट होता है एक दूसरे से। इनके नाम देख लेते हैं। सबसे पहला बायोमोलिक्यूल है कार्बोहाइड्रेट्स, दूसरा है प्रोटीन, थर्ड है लिपिड्स और nucleic acids and conjugated molecules. अब ये जो हैं ये जैसा कि हमने पढ़े कि ये biomolecules हैं, इन्हें मैक्रो मॉलिक्यूल्स भी कहा जाता है। ये बड़े मॉलिक्यूल्स हैं और अब ये बड़े मॉलिक्यूल्स ये छोटे-छोटे यूनिट्स से मिलकर बने हुए होंगे। तो अब उन यूनिट्स की भी स्टडी हम करते हैं हमारे बुक से। तो इनके छोटे-छोटे यूनिट्स होते हैं और वो यूनिट्स जब आपस में कंबाइन होते हैं तो ये बड़े-बड़े biomolecules बनते हैं। तो सबसे पहले कार्बोहाइड्रेट्स है। तो कार्बोहाइड्रेट्स के अंदर दो टाइप्स होती हैं कार्बोहाइड्रेट की, ओलिगोसैकेराइड एंड पॉलीसैकेराइड। ये जो हैं ये तब बनते हैं जब इनके छोटे यूनिट्स मोनोसैकेराइड्स आपस में कंबाइन होते हैं और मोनोसैकेराइड्स, एक मोनोसैकेराइड होगा, फिर यहाँ पर दूसरा मोनोसैकेराइड होगा और उनके बीच में एक बॉन्ड होगा और उस बॉन्ड का नाम है ग्लाइकोसाइड बॉन्ड, तो या फिर ग्लाइकोसाइड लिंकेज भी कहते हैं। तो ग्लाइकोसाइड लिंकेज या ग्लाइकोसाइड बॉन्ड से जब मोनोसैकेराइड्स आपस में मिलते हैं तो हमारे पास कार्बोहाइड्रेट्स बनते हैं और यहाँ पर उसके दो टाइप्स हैं, ओलिगोसैकेराइड्स एंड पॉलीसैकेराइड्स। प्रोटीन के अंदर अमीनो एसिड्स होते हैं, छोटे यूनिट्स प्रोटीन के जो हैं वो अमीनो एसिड्स होते हैं। जब अमीनो एसिड्स आपस में पेप्टाइड लिंकेज के ज़रिए कंबाइन होते हैं, इनके बीच का जो बॉन्ड होता है वो पेप्टाइड बॉन्ड कहलाता है या पेप्टाइड लिंकेज कहलाता है। तो ये जब अमाइनो एसिड्स आपस में मिलते हैं तब प्रोटीन्स बनते हैं। उसके बाद लिपिड्स हैं। लिपिड्स के अंदर कुछ टाइप्स हैं लिपिड की, जैसे कि फैट्स है, ऑयल्स है, फॉस्फोलिपिड एंड टर्पेनॉइड्स हैं। इनके भी छोटे-छोटे डिफरेंट यूनिट्स हैं। इसके अंदर एक तरह के यूनिट नहीं होते, डिफरेंट तरह के यूनिट्स होते हैं, जैसे कि ग्लिसरॉल और फैटी एसिड्स मिलेंगे तो हमारे पास फैट और ऑयल बनेगा और उसके बीच का जो बॉन्ड होगा वो ईस्टर लिंकेज या ईस्टर बॉन्ड कहलाएगा। फॉस्फोलिपिड्स के अंदर glycerol, fatty acid, phosphate and choline, ये चार तरह के मॉलिक्यूल्स आपस में मिलेंगे और इनके बीच का जो बॉन्ड होगा वो ईस्टर बॉन्ड होगा या फिर कार्बन कार्बन बॉन्ड होगा। तो इनके बीच के अंदर डिफरेंट बॉन्ड्स पाए जाते हैं। टर्पेनॉइड्स जो हैं ये आइसोप्रनॉइड यूनिट्स के बने हुए हैं और इनके बीच का जो बॉन्ड है वो कार्बन कार्बन बॉन्ड होता है। तो सी सी बॉन्ड जिसे हम कार्बन कार्बन बॉन्ड कहते हैं और ये दो कार्बन्स के बीच का बॉन्ड होता है। उसके बाद न्यूक्लिक एसिड के अंदर दो तरह के न्यूक्लिक एसिड हैं, डीएनए और आरएनए। तो डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड और राइबोन्यूक्लिक एसिड दो तरह के न्यूक्लिक एसिड हैं। इनके जो यूनिट्स हैं, ये जिन यूनिट्स के बने हुए हैं उन्हें हम डीऑक्सीराइबोन्यूक्लियोटाइड कहते हैं और आरएनए जिसके बने हुए हैं वो है राइबोन्यूक्लिक न्यूक्लियोटाइड। तो ये न्यूक्लियोटाइड्स के बने हुए हैं और ये डिफरेंट तरह के न्यूक्लियोटाइड्स हैं। जब इनके बीच का जो बॉन्ड होता है वो फॉस्फो ईस्टर बॉन्ड होता है। फॉस्फो ईस्टर बॉन्ड के ज़रिए जब ये डीऑक्सीराइबोन्यूक्लियोटाइड और राइबोन्यूक्लियोटाइड आपस में मिलते हैं तो डीएनए और आरएनए बनते हैं। कॉन्जुगेटेड मॉलिक्यूल्स के अंदर जो इनके यूनिट्स होते हैं वो डिफरेंट biomolecules होते हैं। मतलब कि यहाँ पर प्रोटीन और लिपिड्स कभी-कभी आपस में मिल रहे होंगे, कभी कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन आपस में मिलेंगे, तब या जाके ये डिफरेंट तरह के कॉन्जुगेटेड मॉलिक्यूल्स बनते हैं। उनके बॉन्ड बीच के बॉन्ड होते हैं वो भी एक दूसरे से डिफरेंट बॉन्ड होते हैं। तो यहाँ पर ये एक टेबल है, ये थोड़ी सी याद रखने की चीज़ें हैं, इनको हम आगे डिटेल्स में भी पढ़ेंगे तब आपको अच्छे तरीके से समझ में आ जाएगा। अब हम आ रहे हैं नेक्स्ट टॉपिक पे जो है Chemical Composition of cell. हमारी बॉडी के अंदर जो सेल्स होते हैं उनकी Chemical Composition क्या है, आइए देखते हैं। सबसे पहले सेल के अंदर दो तरह की चीज़ें होती हैं। एक होते हैं उसके अंदर छोटे-छोटे पार्टिकल्स जिन्हें हम सेल ऑर्गेनेल्स कहते हैं। तो यहाँ पर ये छोटे पार्टिकल्स जो आपको दिख रहे हैं ये सेल ऑर्गेनेल्स हैं। बाकी इसके अंदर जो है वो पूरा सेल जो है वो जेली लाइक सब्सटेंस से भरा होता है। उस जेली लाइक सब्सटेंस को हम प्रोटोप्लाज्म कहते हैं। तो अब हम देखेंगे कि प्रोटोप्लाज्म की कंपोजिशन क्या है ताकि हमें इस सेल की कंपोजिशन का पता चले। तो living matter of the cell is called protoplasm. तो जो भी जानदार मैटर है एक सेल के अंदर, जो जानदार मैटर है उसे हम प्रोटोप्लाज्म कहते हैं। अब इस प्रोटोप्लाज्म के अंदर जो कंपोजिशन है इसकी वो है 70 टू 90% वाटर। तो इसके अंदर 70 से 90% तक इसके अंदर पानी होता है। इस प्रोटोप्लाज्म के अंदर तकरीबन 70 टू 90% वाटर है। उसके बाद जब इस वाटर को अगर हम निकाल दें तो बाकी का जो मैटर बचता है उसके अंदर वो सारा ड्राई वेट कहलाता है। तो जब हम पानी निकाल देंगे सेल में से तो बाकी जो सब्सटेंस बचता है उसे हम dry weight of the cell कहते हैं। अब इस ड्राई वेट के अंदर क्या होगा, इस ड्राई वेट के अंदर डिफरेंट तरह के biomolecules, आयंस और दूसरे सब्सटेंस पाए जाते हैं। अब देखते हैं यहाँ पर इसकी कंपोजिशन है क्या। तो सबसे पहले आप देख लें, हमारे पास दो तरह के सेल हैं, बैक्टीरियल सेल और मैमलियन सेल। बैक्टीरियल सेल जो बैक्टीरिया के अंदर होता है और मैमलियन सेल जो इंसान के अंदर होता है और बाकी दूसरे मैमल्स के अंदर पाया जाता है। तो इनके अंदर सबसे पहले वाटर जो है वो 70% दोनों सेल्स के अंदर 70% पाया जाता है।
प्रोटीन जो है ये एक तरह का बायोमोलिक्यूल जो अब हम ही अभी अभी हमने डिस्कस किया था। तो ये प्रोटीन 15% बैक्टीरियल सेल के अंदर होता है और 18% मैमलियन सेल के अंदर पाया जाता है। उसके बाद कार्बोहाइड्रेट्स है, ये 3% बैक्टीरियल सेल के अंदर और 4% जो है वो मैमलियन सेल के अंदर पाए जाते हैं। उसके बाद जो है लिपिड्स हैं, ये 2% मैमलियन बैक्टीरियल सेल के अंदर और 3% मैमलियन सेल के अंदर होते हैं। और डीएनए और आरएनए ये जो है दोनों के अंदर डिफरेंट तादाद में होते हैं। जैसे कि डीएनए जो है वो ये 1% होता है बैक्टीरियल सेल के अंदर, जबकि मैमलियन सेल के अंदर ये कम होता है, 0.25% होता है। और डीएनए मैमलियन सेल के अंदर कम इसलिए है क्योंकि मैमल्स के अंदर बहुत सारे सेल्स होते हैं और उन सभी का डीएनए मिलाकर बहुत ज़्यादा डीएनए बन जाता है, जबकि बैक्टीरिया के अंदर सिर्फ एक ही सेल होता है और उन्हें ज़्यादा जीन्स चाहिए होते हैं, ज़्यादा डीएनए चाहिए चाहिए होता है, इसीलिए उसके अंदर 1% होता है एक सेल के अंदर। आरएनए इसके अंदर बैक्टीरियल सेल के अंदर 6% होता है और मैमलियन सेल के अंदर 1.10% होता है। दूसरे जो ऑर्गेनिक कंपाउंड्स हैं ये दोनों के अंदर 2-2% पाए जाते हैं।
ये जो बायोमोलिक्यूल्स हैं ये हमारे पास ऑर्गेनिक कंपाउंड्स हैं, जबकि सेल के अंदर इनऑर्गेनिक आयंस भी प्रेजेंट हैं। तो यहाँ पर इनऑर्गेनिक आयंस दोनों के अंदर वन वन परसेंट प्रेजेंट हैं। उसके बाद इनऑर्गेनिक आयंस के अंदर क्या आता है, सोडियम, पोटेशियम, कैल्शियम वगैरह आ जाते हैं। तो उम्मीद है ये आज का लेक्चर आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दें और इस वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि और भी लोग इससे फ़ायदा उठा पाएँ। Thank you so much. अल्लाह हाफिज़।